तो कैसे हैं दोस्तों आप सब, और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं Ashok Leyland Dost plus। और ये एल एस वेरिएंट देख रहे हैं, टोटल तीन वेरिएंट में आ जाती है, L E, L X and L S। और ये एल एस वेरिएंट का ही फ्रंट लुक आप लोग देख रहे हैं Ashok Leyland Dost plus का, व्हाइट कलर में। फ्रंट में Ashok Leyland की बैजिंग मिलती है और ये Ashok Leyland का लोगो। ग्रे फिनिश में फ्रंट ग्रिल मिलती है और ये बिग साइज हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है with turn indicator bulb and parking light. काफी बड़ा आप लोगों को फ्रंट में विंडशील्ड मिलती है, दो वाइपर मिल जाते हैं वॉशर के साथ विंडशील्ड को क्लीन करने के लिए। बाकी साइड में मिल जाते हैं टर्न इंडिकेटर। और ये कंप्लीट लुक है दोस्त प्लस के केबिन का, एल एस वेरिएंट का। आठ लाख पच्चीस हजार रुपए इसकी जो है एक्स शोरूम प्राइसिंग है। बाकी हर सिटी का प्राइस यहाँ पर ऊपर नीचे हो सकता है गाड़ी का। एंड ये व्हाइट कलर में आप लोग देख सकते हैं कंप्लीट लुक। बाकी आउटसाइड मिरर को भी यहाँ पर एडजस्ट किया जा सकता है गाड़ी के अंदर। 4.6 मीटर की लेंथ मिलती है और 1.9 मीटर की हाइट मिल जाती है गाड़ी के अंदर। और ये इसके 15 इंच के काफी मजबूत स्टील रिम। सस्पेंशन की बात करें अगर गाड़ी के अंदर तो आगे आप लोगों को यहाँ पर पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिल जाते हैं विद शॉक एब्जॉर्बर, और पीछे semi elliptical leaf spring suspension मिलते हैं गाड़ी के अंदर। बाकी यहाँ पर 1.5 लीटर का इनलाइन 3 सिलेंडर आप लोगों को डीजल इंजन देखने को मिलता है गाड़ी के अंदर। एंड ये दोस्त प्लस एल एस की बैजिंग मिलती है डोर में। बाकी इंजन आप लोग देख सकते हैं ऐसे कंप्लीट लुक नीचे से। 1.5 लीटर का 3 सिलेंडर डीजल इंजन है, 80 हॉर्स पावर निकाल के देगा और 190 एनएम ऑफ टॉर्क, 15 से 19 का माइलेज निकाल के देगा। जिस हिसाब से गाड़ी चलेगी लोड में या हैवी लोड या लाइट लोड में, उस हिसाब से एवरेज निकाल के दे देगा आराम से उन्नीस से 15 से 19 के बीच में। बाकी ये इसकी 40 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी यहाँ पर मिल जाती है, यहाँ से डीजल डला सकते हैं आप लोग। काफी मजबूत चेसिस मिलती है गाड़ी के अंदर। एंड साइड में जो कार्गो एरिया दिया गया उसमें भी आप लोगों को कंप्लीट हुक्स मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर कार्गो एरिया की लंबाई की बात करूं तो लगभग आप लोगों को यहाँ पर 8.7 फीट की यहाँ पर मिल जाती है कार्गो एरिया की जो लंबाई है, और 5.3 फीट की उसकी चौड़ाई मिल जाती है। साथ ही साथ 1.5 फीट की उसकी हाइट मिलती है। साथ ही साथ फुल बॉडी आप लोगों को देखने को भी मिल जाती है, मतलब हाइट वाली जो आती है बड़ा दोस्त के अंदर आप लोगों को अवेलेबल है वो Ashok Leyland में। बाकी ये दोस्त प्लस का आप देख रहे हैं कंप्लीट लुक पीछे से काफी मजबूत चेसिस मिलती है और जो इसकी बॉडी वो काफी हैवी देखने को मिलती है। बाकी एवरेज जो है काफी अच्छा निकाल के देती है और जो मेंटेनेंस वेंटेनेंस वगैरह भी है गाड़ी का वो भी काफी लो देखने को मिलता है। जो लोग यूज करते हैं गाड़ी उनको पता है ये चीज।
बाकी पीछे यहाँ पर ऑपरेट कर सकते हैं, अंदर सामान डालने के लिए इसको ओपन कर सकते हैं। पीछे की तरफ reflecting tape, reverse parking sensors, brake light, reverse light और टर्न इंडिकेटर लाइट मिल जाती है यहाँ पर। और नीचे की तरफ मिल जाता है यहाँ पर स्पेयर व्हील। एंड ये कंप्लीट लुक है गाड़ी का साइड से कंप्लीट। 1500 केजी की आप लोगों को यहाँ पर पेलोड कैपेसिटी मिल जाती है। लगभग 2805 किलो जो है गाड़ी का ग्रॉस व्हीकल वेट रहने वाला है यहाँ पर Ashok Leyland Dost plus LS का। एंड ये कंप्लीट लुक है गाड़ी का साइड से। जो गाड़ी के यहाँ पर व्हील बेस दिया गया है वो भी काफी अच्छा देखने को मिलता है। और जो यहाँ पर मटेरियल Ashok Leyland यूज करता है अपनी गाड़ियों के अंदर वो काफी लंबे टाइम तक चलते हैं यहाँ पर गाड़ी के अंदर। बाकी यहाँ पर राइट साइड में बैटरी मिल जाती है और ये इसका एग्जॉस्ट। और जो पीछे की भी सस्पेंशन दिए गए हैं गाड़ी के अंदर वो भी काफी मजबूत देखने को मिलते हैं कंप्लीट। कमानी पट्टे वाले ही सस्पेंशन मिलते हैं पीछे। पीछे केबिन में ग्लास मिल जाता है यहाँ पर। और आइए अब ड्राइवर साइड गेट का लुक ओपन करके देखते हैं गाड़ी के। तो ऐसा कुछ दिखता है गाड़ी के ड्राइवर साइड गेट का लुक यहाँ पर। यहाँ पर कंप्लीट आप लोगों को डार्क फिनिश मिल जाती है डोर में, ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल। और जो विंडो है उसको यहाँ पर मैनुअली ऑपरेट किया जा सकता है। और ये है कंप्लीट डैशबोर्ड का लुक Ashok Leyland Dost plus के एलएस वेरिएंट का। ऐसा कुछ स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है और ऐसी कुछ दिखती है गाड़ी की यहाँ पर फ्रंट की सीट। सीट को आगे पीछे किया जा सकता है और रिक्लाइन भी हो जाती है सीट यहाँ पर। और यहाँ पर टायर प्रेशर से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलती है गाड़ी के अंदर। और चलिए अब मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ। गाड़ी में अंदर जाने में बाहर आने में कोई दिक्कत नहीं होती, प्रॉपर आप लोग हैंडल पकड़ के गाड़ी के अंदर जा सकते हैं और बाहर आ सकते हैं फिर। बाकी सीट को यहाँ पर पीछे भी किया जा सकता है। और जो सीट्स में भी मटेरियल की क्वालिटी वो काफी अच्छी मिलती है यहाँ पर Ashok Leyland Dost प्लस के अंदर भी। और चलिए अब मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ यहाँ पर और डोर को क्लोज कर लेता हूँ। और यहाँ से आप लोग देख सकते हैं जो विजिबिलिटी मिलती है, मतलब जो विंडशील्ड है वो काफी बिग साइज मिलती है यहाँ पर गाड़ी के अंदर। बाकी चाबी की बात करें तो ऐसी कुछ मिल जाती है गाड़ी के अंदर चाबी, दो चाबी देखने को मिलती है यहाँ पर। नया BS6 phase two compliant engine मिल जाता है। बाकी यहाँ से चलिए मैं गाड़ी की चाबी को इंसर्ट कर लेता हूँ और ऑन, ऑन करता हूँ उसका इग्निशन। एंड ऐसा कुछ दिखता है दोस्तों इसका कंप्लीट डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। ये digital speed, RPM meter, digital fuel level, engine coolant temperature और कई सारी वार्निंग लाइट्स आप लोगों को शो कर देगा ट्रिप ए और ट्रिप बी के साथ। काफी बेहतरीन एरिया मिलता है, विजिबिलिटी में कोई दिक्कत नहीं होती और प्रॉपर कॉन्फिडेंस बना रहेगा जब ड्राइवर इस गाड़ी को ड्राइव करेगा रोड पे। ब्रेक्स भी काफी बेहतरीन मिलते हैं कंप्लीट। जो गाड़ी की ब्रेकिंग है वो भी लोड के साथ भी काफी अच्छी देखने को मिलती है। बाकी टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है Ashok Leyland की बैजिंग के साथ।
और लेफ्ट साइड में वाइपर के कंट्रोल मिलते हैं गाड़ी के अंदर और राइट साइड में मिल जाते हैं इसके हेडलैम्प के कंट्रोल। और पीछे बिग साइज मिल जाता है ग्लास एरिया यहाँ पर कंप्लीट केबिन का व्यू लेने के लिए। और ये रीडिंग लाइट वाइट एल्यूमिनेशन के साथ फ्रंट केबिन में। बाकी पीछे थोड़ा स्पेस भी मिल जाता है सामान वगैरह रखने के लिए। और यहाँ पर ये सीट को कुछ इस तरीके से फोल्ड भी कर सकते हैं आप लोग। बाकी आराम से तीन लोग बैठ सकते हैं यहाँ पर फ्रंट में, गाड़ी के अंदर कोई दिक्कत नहीं होगी। सीट बेल्ट मिल जाते हैं बेहतर सेफ्टी के लिए। और यहाँ पर Ashok Leyland की बैजिंग मिलती है थोड़ी स्पेस के साथ। नीचे की तरफ मिल जाता है ट्वेल्व का चार्जिंग सॉकेट। और जो हेडलाइट का लेवल है उसको भी एडजस्ट किया जा सकता है वहीं से नाइट में। और कंप्लीट बेज फिनिश में डैशबोर्ड का लुक मिलता है जो कि काफी अच्छा लगता है। और ग्लव बॉक्स की भी जो डिजाइनिंग है वो भी काफी अच्छी और स्पेस भी काफी अच्छा ऑफर करता है ग्लव बॉक्स, और लॉकेबल फंक्शन के साथ आता है, अच्छी बात ये है। बाकी पैसेंजर साइड सनशेड आप लोगों को यहाँ पर दिया गया है। और ये इसका five speed manual gear box, जो क्लच है वो भी काफी लाइट मिलता है यहाँ पर। 240 एम एम का ड्राई क्लच मिल जाता है आप लोगों को सिंगल प्लेट, जो कि काफी लॉन्ग ड्राइव मतलब लॉन्ग टाइम तक चलेगा उसकी जो कैपेसिटी है। और हैवी लोड में भी गाड़ी को कोई स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा फिर। बाकी जो एक्सीलेटर और ब्रेक पेडल है वो भी काफी स्मूथली वर्क करते हैं। ड्राइवर को कहीं से कहीं तक गाड़ी चलाने में कोई परेशानी नहीं होगी, चाहे गाड़ी लोड रहे या खाली रहे। और यहाँ से इस हैंडल को पकड़ के आराम से अंदर जा सकते हैं। और अच्छी बात क्या है कि दोनों ही तरफ हैंडल लगाए गए हैं ये वाले। और यहाँ से डाल सकते हैं वाइपर एंड वॉशर फ्लूइड गाड़ी के अंदर आप लोग। एंड चलिए यहाँ से मैं गाड़ी का डोर क्लोज कर लेता हूँ। और यहाँ पे कुछ तरीके के आप लोगों को सिस्टम दिया गया है क्लोज करने के लिए। और ये Ashok Leyland Dost प्लस आप देख रहे थे L S variant white colour में। तो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा मेरा ये वीडियो मुझे कमेंट से बताइए। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और Bell icon को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप लोग और ऐसी वीडियो देख सकें। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए jai hind, जय भारत।